News में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों नमस्कार एक बार फिर से करता हूं और आप सबको DB Live के इस breaking news में आप सबका स्वागत करता हूं। और अभी की सबसे बड़ी खबर जो है आप देख रहे हैं स्क्रीन पर सबसे ऊपर लिखा हुआ कि इंडिया गठबंधन को तोड़ने की साजिश का पर्दाफाश हो रहा है। यानी कैसे तोड़ने की साजिश हो रही है इंडिया गठबंधन को, वो इस breaking news में हम आपके सामने ले रहे हैं, ला रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यहां कि कैसे इंडिया गठबंधन को तोड़ने की साजिश रची जा रही है। सबसे बड़ी खबर जो आ रही है वो दिल्ली से आ रही है और दिल्ली में अरविंद केजरीवाल और राहुल गांधी यानी कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच जैसे ही बात बनी है उसके बाद से लगातार आम आदमी पार्टी के ऊपर दबाव डाला जा रहा है, प्रेशर डाला जा रहा है कि वो टूट जाए, आम आदमी पार्टी इंडिया गठबंधन से समझौता न करे, उसमें न रहे इंडिया गठबंधन में, वरना अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर दिया जाएगा। बात सिर्फ गिरफ्तारी भर की नहीं है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल के ऊपर गिरफ्तारी की तलवार जो है वो तो पहले से लटक रही है, लेकिन बात यहां उससे भी आगे की है, कैसे नए नए केसेस उनके ऊपर लादे जाएंगे और कैसे इंडिया गठबंधन को कमजोर किया जाएगा। आपको याद होगा दोस्तों कि जब राहुल गांधी की यात्रा पहुंचने वाली थी बिहार, उससे पहले इंडिया गठबंधन के सूत्रधार कहे जाने वाले नीतीश कुमार को तोड़ा गया। नीतीश कुमार पलटी मार लिए, हम सब ने पलटी मार या पलटी कुमार जो भी कहता है, कहना चाहे, सब कुछ हम लोगों ने कहा। लेकिन यहां सबसे बड़ी बात, एक जो महत्वपूर्ण बात यहां सामने आ रही है वो ये कि नीतीश कुमार के पलट पलटने के बाद भी, पलटी मारने के बाद भी इंडिया गठबंधन की मजबूती जो है वो आगे बढ़ती गई। इंडिया गठबंधन के बारे में इस बीच बहुत सारी बातें आती गई कि क्या इंडिया गठबंधन टूट गया है, नीतीश कुमार अब नहीं है तो ममता बनर्जी भी नहीं आएंगी, अखिलेश यादव भी नहीं आएंगे, केजरीवाल भी नहीं आएंगे। ये तीन प्रमुख चेहरा, केजरीवाल, अरविंद केजरीवाल, ममता बनर्जी और अखिलेश यादव। लेकिन देखिए अखिलेश यादव के साथ में समझौता हो जाता है, सीटों का बंटवारा हो जाता है, दोनों प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, दोनों दलों के प्रमुख जो हैं वो वहां पे लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और उसके बाद वहां घोषणा हो जाती है कि समाजवादी पार्टी को तिरसठ सीटें और कांग्रेस को सत्रह सीटें दी जाएंगी। और ये इसकी घोषणा के बाद फिर कल खबर आती है कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच भी समझौता हो गया है और एक सिर्फ दिल्ली में ही समझौता नहीं बल्कि दिल्ली के अलावा पंजाब जैसे राज्य, हरियाणा जैसे राज्य और असम जैसे राज्य, गुजरात और गोवा जैसे राज्यों में भी आम आदमी पार्टी के साथ कांग्रेस का समझौता हो गया है। लेकिन इन समझौ ये जो इतने राज्य हैं, आप देखिए टूल समझने की कोशिश कीजिए कि आम आदमी पार्टी को इस ढंग से ऐसे टूल के रूप में बीजेपी इस्तेमाल करती रही जहां से कांग्रेस को डेंट लगाया जा सके। दिल्ली में अगर आम आदमी पार्टी आज सरकार में है, रूलिंग में है, तो किसके वोटर्स के दम पे है, किस किन वोटर्स के दम पे कहें तो वो उन्हीं वोटर्स के दम पे है। कांग्रेस पार्टी के वोट के जो वोटर्स थे वही चले गए उधर। और इसी ढंग से वो चाहे गुजरात हो, चाहे गोवा हो, या असम हो, या हरियाणा हो, या पंजाब हो, पंजाब में भी आज रूल कर रही है आम आदमी पार्टी, तो कौन से वोटर्स शिफ्ट हुए हैं? वो वही वोटर्स शिफ्ट हुए हैं जो कांग्रेस के वोटर्स थे। तो कांग्रेस के वोटर्स जो आम आदमी के दम पर शिफ्ट होते रहे, उन वोटर्स को अब कैसे बीजेपी कांग्रेस की तरफ या आम आदमी की पा, पार्टी की तरफ जाने से रोकेगी? उसके लिए सबसे बढ़िया हथकंडा है कि आम आदमी पार्टी को ही यहां समेट दो, उसके मुखिया को ही जेल में डाल दो, और यहां से इस साजिश का पर्दाफाश होता है। हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़े हुए हैं हमारे साथी अमलेंदु उपाध्याय जी। अमलेंदु जी, आपका स्वागत करता हूं। जरा अमलेंदु जी को भी स्क्रीन पे ले आइए। अमलेंदु जी, क्या कुछ यहां पे है, कैसे हम किस दम पे कह रहे हैं कि यहां पर ये जो पर्दाफाश की हम बात कर रहे हैं, यहां पर एक्सपोज हो रही है बीजेपी आम आदमी पार्टी को और खासकर इंडिया गठबंधन को। न सिर्फ अब इसके आगे भी बताऊंगा कि कैसे आम इंडिया गठबंधन को उत्तर प्रदेश में तोड़ने की कोशिश चल रही है, कैसे महाराष्ट्र और उधर वेस्ट बंगाल में तोड़ने की कोशिश हो रही है। तो एक जो साजिश है, उस साजिश का पर्दाफाश इस कार्यक्रम के जरिए, इस ब्रेकिंग के जरिए हम करेंगे। आ, क्या कुछ आप देखते हैं? सबसे पहले दिल्ली की बात करें।
देखिए राजीव जी, असल में भारतीय जनता पार्टी को आशा ये थी कि आम आदमी पार्टी के साथ में कांग्रेस का गठबंधन नहीं होगा और इसके दम पे भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो 400 पार का अपना नारा जो दे रहे थे, वो उसके पीछे आशा यही थी कि आम आदमी पार्टी के साथ में कांग्रेस का गठबंधन नहीं होगा, समाजवादी पार्टी के साथ नहीं होगा और तृणमूल कांग्रेस के साथ नहीं होगा, ये उनकी आशाएँ थीं, ऐसा वो सोचते थे। लेकिन जब जैसे ही समझौते की घोषणा हुई आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के कि इनके बीच में सीटों का बंटवारा हो गया है और सिर्फ दिल्ली में नहीं बल्कि कई राज्यों में जो बंटवारा हो गया, खासतौर से उन राज्यों में बंटवारा हो गया जहां भारतीय जनता पार्टी ये सोचती थी कि आम आदमी पार्टी कांग्रेस के वोटों को डेंट देगी और आम आदमी पार्टी ने पहले उन राज्यों में अपने प्रत्याशी घोषित भी कर दिए थे जिन राज्यों की बात हो रही है, तो वहाँ ये हुआ। तो उसके बाद आज जो है वो आम आदमी पार्टी के कई नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है एक के बाद एक, और उन्होंने ये खुले रूप से आरोप लगाया है कि जैसे ही ये घोषणा हुई है कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच सीटों का बंटवारा हो गया है, वैसे ही ये दबाव डाला जा रहा है कि अरविंद केजरीवाल कांग्रेस के साथ अपना गठबंधन तोड़ दें, वरना उनको दो तीन दिन के अंदर जेल भेज दिया जाएगा। और ईडी के जो सात समन आए हैं, अब ईडी को नहीं, इसके लिए अब सीबीआई को भी लगाया जा रहा है ताकि सीबीआई के जरिए तुरंत जो है वो गिरफ्तार कराया जाए। तो ये ये
जी बिल्कुल, इस बीच ब्रेकिंग खबर, गिरफ्तार हो सकते हैं अरविंद केजरीवाल। देखिए जो ब्रेकिंग खबर आपके सामने है, गिरफ्तार हो सकते हैं अरविंद केजरीवाल और ईडी के सातवें नोटिस के बाद आम आदमी पार्टी का बड़ा दावा है ये कि गिरफ्तार हो सकते हैं, अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया जा सकता है। ये ईडी का सातवां नोटिस पहुंच चुका है अरविंद केजरीवाल के यहां, उनके घर पे, और सातवें नोटिस के बाद यह दावा किया जा रहा है। न सिर्फ इतनी ही, जरा उस प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ भी ले जाना चाहता हूं आपको। आ, आ, मैं अपनी टीम को कहूंगा कि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी जरा अगर हो सके तो दिखाइए, जिसमें यह दावा आम आदमी पार्टी खुले तौर पर कर रही है और इस दावे के बाद कहीं से भी सत्ता पक्ष की तरफ से कोई भी यहां अपनी बात नहीं रखी गई है। सत्ता पक्ष कहीं से भी इस बात का खंडन करता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है, यानी कहीं ना कहीं दाल में काला है। और इसीलिए, क्योंकि आप देखिए कि जब से इंडिया गठबंधन फॉर्म हुआ है, जब से इंडिया गठबंधन बना है, INDIA Alliance आया है सामने, तब से नरेंद्र मोदी परेशान है, तब से बीजेपी परेशान है और तरह तरह से उनका साथी मीडिया जो है वो भी तरह तरह से इंडिया गठबंधन को यहां कमजोर करने की कोशिश करता रहा। लेकिन अब यह पर्दाफाश भी हो रहा है, कहीं ना कहीं सामने ये बातें आ रही हैं कि इंडिया गठबंधन को कमजोर करके बीजेपी उस अपने अपनी मजबूती यहां कायम रखे और तीसरी बार नरेंद्र मोदी सत्ता की कुर्सी को संभालें। लेकिन क्या आपको लगता है कि इतना आसान है सत्ता की कुर्सी तक पहुंचना तीसरे टर्म में? एक बड़ा सवाल है, क्योंकि इंडिया गठबंधन यहां मजबूत है, लेकिन इंडिया गठबंधन को तोड़ने की साजिश का पर्दाफाश कैसे हो रहा है वो भी बताता हूं। सौरभ भारद्वाज क्या कुछ कह रहे हैं, आम आदमी पार्टी के सौरभ भारद्वाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, क्या कुछ कहा उन्होंने, जरा सुन लीजिए।
हमारी सूचना है कि आने वाले दो से तीन दिन के अंदर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी गिरफ्तार कर लिए जाएंगे। अब सवाल यह उठता है कि ऐसा क्या हुआ है जो इतनी जल्दबाजी केंद्र सरकार के अंदर दिखाई जा रही है कि अब ईडी छोड़ो, ईडी का मामला तो कोर्ट में फंस गया है, अब सीबीआई को कहो कि सीबीआई तुरंत इनको गिरफ्तार करे। हमें लोग काफी दिनों से ये बात कह रहे थे, हम लोग मानते नहीं थे। यहां तक पत्रकार साथी भी ये बात कहते हैं कि आप जैसे ही कांग्रेस के साथ मल्टी स्टेट अलायंस करेंगे, अरविंद केजरीवाल जी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए लोग भी हमें ये बात कह रहे हैं कि अगर अलायंस हुआ तो अरविंद केजरीवाल जेल में गए। और अरविंद केजरीवाल जी को अगर आप लोग बाहर देखना चाहते हैं तो एक ही तरीका है, अरविंद केजरीवाल कांग्रेस के साथ इंडिया गठबंधन का हिस्सा ना बने। यानी बात साफ है, भारतीय जनता पार्टी के अंदर घबराहट बहुत ज्यादा है। उनको लगता है अगर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस साथ आएंगे तो जिन जिन राज्यों के अंदर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस साथ आएंगे, भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें बढ़ेंगी, भारतीय जनता पार्टी के लिए सरकार बनानी मुश्किल होगी। ये बहुत सारे लोग हैं जो बड़ी बड़ी बातें कहते हैं कि अजय अब तो 300 पार जा रहे हैं 370 पार जा रहे हैं 400 पार जा रहे हैं। 400 पार जाने वाला आदमी अपने एक्स गवर्नर, एक बुज़ुर्ग आदमी के घर सीबीआई नहीं भेजा करता।
तो सुन रहे थे आप ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें साफ साफ सौरभ भारद्वाज कह रहे हैं कि यहाँ खबर आ रही, यहाँ बताया जा रहा है, रोज फोन कॉल्स आ रहे हैं, बताया जा रहा है कि आप दोनों साथ मत आइए और अगर साथ आएँगे तो अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। लेकिन ऐसा क्यों किया जा रहा है, ये सब कुछ यहाँ बताते हुए सौरभ भारद्वाज बहुत ही महत्वपूर्ण यहां सूचना देते हुए अमलेंदु उपाध्याय जी। और सबसे बड़ी बात यहां कि सौरभ भारद्वाज की ये दावे जो हैं वो अगर झूठे होते या कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस करने की कोशिश होती तो बीजेपी की तरफ से कुछ ना कुछ बात आती, इसका खंडन आता। कुछ कोई भी खंडन नहीं है, कुछ भी नहीं बीजेपी की तरफ से। इसका मतलब है कि दाल में कुछ काला है और यहां अरविंद केजरीवाल को रोकने की कोशिश नहीं, बल्कि ये मानिए कि कांग्रेस को रोकने की कोशिश है इनडायरेक्ट रूप से। ये, ये आम आदमी पार्टी को रोकने की कोशिश नहीं है, क्योंकि आप जानिए कि आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस के वोटर्स को ही अपनी तरफ अट्रैक्ट किया था। कांग्रेस के वोटर्स ही आज आम आदमी पार्टी के साथ हैं, चाहे वो कांग्रेस, चाहे वो दिल्ली की बात करें आप, चाहे वो पंजाब की बात करें, चाहे वो आप गुजरात की बात करें, चाहे वो गोवा की बात करें, और चाहे वो आप असम चले जाइए, असम की बात करें, इन तमाम राज्यों में, हरियाणा, इन तमाम राज्यों में कहीं ना कहीं अगर डेंट अभी तक किसी पार्टी ने लगाई है कांग्रेस को तो वो आम आदमी पार्टी ने लगाई है। इन राज्यों की बात करता हूं। और वहां पे अगर इन ऐसे दल से यानी आम आदमी पार्टी से अगर कांग्रेस का समझौता हो जाता है तो यहां सबसे ज्यादा परेशान कौन होगा? वो आ, वो बीजेपी होगी, और वही यहां दिखाई दे रहा है। अमलेंदु उपाध्याय जी, इस दावे में कितना दम दिखाई देता है जो सौरभ भारद्वाज कह रहे हैं?
निश्चित तौर पर राजीव जी, इस दावे में काफ़ी ज़्यादा दम है और जो आप चर्चा कर रहे हैं वो लगभग वही बात जो है उसी तरीके की बात कहा जाए तो सौरभ भारद्वाज भी कह रहे हैं। वो भी कह रहे हैं कि चूंकि कांग्रेस के साथ आम आदमी पार्टी का गठबंधन होगा तो भारतीय जनता पार्टी को उन राज्यों में ज़्यादा दिक्कत होगी जहां आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन हुआ है। तो ये बात सौरभ भारद्वाज भी कह रहे हैं और ये बात राजीव जी राजनीति विज्ञान का जो साधारण सा विद्यार्थी है वो भी अच्छे तरीके से समझता है कि आम आदमी पार्टी ने भारतीय जनता पार्टी को कहीं भी नुकसान नहीं पहुंचाया, किसी भी राज्य में जहां भी नुकसान पहुंचाया था वो कांग्रेस को ही नुकसान पहुंचाया था, वो किसी भी राज्य में हो जहां भी आम आदमी पार्टी गई। तो अब अगर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस एक होते हैं तो जाहिर सी बात है कि वो सारे वोट जो कांग्रेस से कट करके <clears throat> आम आदमी पार्टी के साथ चले गए थे वो फिर एक ही जगह आ जाएंगे, यानी वो कांग्रेस के खाते में ही गिने जाएंगे। आम आदमी पार्टी कोई नेशनल लेवल की बड़ी प्लेयर नहीं है, वो एक छोटी प्लेयर है, है नेशनल लेवल पे, लेकिन वो छोटी प्लेयर है, बड़ी प्लेयर कांग्रेस है। और जो बातें सब चल रही हैं, कांग्रेस ही भारतीय जनता पार्टी को लगभग 300 सीटों पे सीधे सीधे टक्कर देने की स्थिति में है। तो ये सीधे सीधे एक तरीके से कहा जाए तो कांग्रेस को डेंट पहुंचाने की कोशिशें भारतीय जनता पार्टी की तरफ से इस तरीके से अब की जा रही हैं। और मुझे लगता है राजीव जी, जैसे जैसे चुनाव आता जाएगा और जैसे जैसे इंडिया गठबंधन के घटक दलों के बीच में समझौतों की सूचनाएं आती जाएंगी, उसी तरीके से प्रधानमंत्री की और भारतीय जनता पार्टी की कहा जाए वो चिंता जो है वो बढ़ती जाएगी और उसकी परिणति जो है उस चिंता की वो इसी तरीके की घटनाओं में देखने को मिलेगी। ईडी और सीबीआई के एक तरीके से कहा जाए सक्रियता जो है वो चुनाव आने से पहले काफ़ी ज़्यादा तेज हो जाएगी। तो ये सब समझ रहे हैं कि ईडी सीबीआई की इस समय सक्रियता क्यों एकदम से बढ़ रही है, किस तरीके से उन सारे नेताओं को टारगेट पर लिया जा रहा है जो कहीं भी कहीं भी कांग्रेस के साथ में गठबंधन करके और चुनाव में जाना चाहते हैं और भारतीय जनता पार्टी को वहाँ तगड़ी चुनौती मिल रही है। तो ये जिस तरीके से चीज़ें सब सामने आ रही हैं तो ये सब मिलाकर के भारतीय जनता पार्टी की बेचैनी को दर्शाता है। मुझे लगता है राजीव जी की बेचैनी आने वाले दिनों में और ज़्यादा बढ़ने वाली है। ये खोखले दावे जो है कि तीन सौ सत्तर और चार सौ जान अटकी हुई है कि डेढ़ सौ सीटें भी आएंगी कि नहीं आएंगी, ये सारे इंतजाम जो उसके किए जा रहे हैं किसी तरीके से डेढ़ सौ सीट तो आ जाए। मुझे लगता है कि ये इसकी तैयारियां सब हैं राजीव जी।
बिल्कुल, इंडिया गठबंधन को तोड़ने की साजिश हो रही है और ये लगातार चल रही है दोस्तों, और उसका पर्दाफाश हम कर रहे हैं कि कैसे इंडिया गठबंधन को तोड़ने की साजिश रची जा रही है और ये साजिश आखिर कौन रच रहा है ये यहां बताने की जरूरत नहीं है, आप सब अच्छी तरह से जानते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात कि इंडिया गठबंधन क्या आ, टूटने जा रहा है या इंडिया गठबंधन अटूट है, ये सबसे बड़ी बात है। यहां जो साफ दिखाई दे रहा है, क्योंकि अभी से आप कुछ ज्यादा पीछे मत जाइए, आप सिर्फ तीन दिन पीछे जाइए, तीन दिन पीछे जाएंगे तो आप देखेंगे, जो खबरें आप उठा के देखिए, आपको दिखाई देगा कि इंडिया गठबंधन में भयंकर टूट, अब तो अखिलेश यादव भी साथ नहीं आ रहे हैं, अब तो अरविंद केजरीवाल भी साथ नहीं आ रहे हैं, ममता बनर्जी भी साथ में नहीं है। लेकिन क्या ऐसा है, अखिलेश यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली, अखिलेश यादव और कांग्रेस आ, आ, पहले उन्होंने, उसके बाद कांग्रेस पार्टी के जो उत्तर प्रदेश के मुखिया हैं उन्होंने अजय राय के साथ में समाजवादी पार्टी के मुखिया उत्तर प्रदेश के, इन दोनों ने मिलकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर, कर ली और प्रेस कॉन्फ्रेंस में घोषणा कर दी कि तिरसठ सीटों पर समाजवादी पार्टी लड़ेगी और सत्रह सीटों पर कांग्रेस पार्टी लड़ेगी। और यहां से एक भयंकर जो है वो सेटबैक दिखाई दिया बीजेपी के खेमे में, क्योंकि बीजेपी को कतई ये उम्मीद नहीं थी कि इंडिया गठबंधन इस मुकाम पर पहुंच जाएगा जहां सीटों के बंटवारे भी हो जाएंगे। सीटों के बंटवारे तक बात तो बहुत दिनों से चल रही थी और जो मित्र मीडिया है वो बार बार ये कह रहा था कि अब तो टूट गया गठबंधन, लेकिन आज जो खबर आई है वो और भी चौंकाने वाली खबर है। उससे दो कदम आगे, आज नहीं बल्कि कल, कल से शुरुआत कर देते हैं, दो कदम आगे अमलेंदु जी, खबर यह आ गई कि अरविंद केजरीवाल और राहुल गांधी के बीच भी यहां पैक्ट हो चुका है, सीटों का बंटवारा हो गया है, बस घोषणा मात्र है। कुछ राज्यों में सीटों के बंटवारे पे बात चल रही है, उसको फाइनल करके ये दिल्ली में एक शानदार प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी बात रखने वाली है आ, दोनों पार्टियां। ये खबर जैसे आई है उसके बाद से हंगामा मचा हुआ है और बात यहां खत्म नहीं हुई, इसके आगे दो कदम और आगे बढ़िए, बात दो और राज्यों से आ गई है। अभी जब आपके सामने हम बैठे हुए हैं तो दो और राज्य उसमें हैं, एक है ममता बनर्जी जिसकी चर्चा आगे हम करेंगे। ममता बनर्जी ने भी आ, सीटों के बंटवारे को लेकर अभी तक मात्र दो सीटें दे रही थी, लेकिन अब वो पांच सीटें कह रही हैं कि पांच सीटों पर कांग्रेस लड़ रहे, लड़ ले। और उधर महाराष्ट्र में भी सीटों का बंटवारा हो गया है। तो सीटों के बंटवारे में एक तरफ कांग्रेस पार्टी काफी आगे चल रही है, इंडिया गठबंधन आगे चल रहा है और एनडीए यहां बिखरता हुआ नजर आ रहा है। इसलिए कह रहा हूं एनडीए बिखरता हुआ क्योंकि एनडीए में अकाली दल पहले होता था, कहां है आज की तारीख में? एनडीए में ऐसे कई दल होते थे, बड़े बड़े दल, वो आज नहीं है।
ए आई ए आई ए डी एम के होता था,
ए आई, ए आई ए डी एम के होता था, जयललिता की पार्टी, आप याद कीजिए। आज कहां है ए आई ए डी एम के? ऐसे हालांकि नीतीश कुमार को आप सामने साथ में ले आए, लेकिन नीतीश कुमार और आपके साथ में क्या अभी सब कुछ अच्छा है, गुडी गुडी है? अगर ये सवाल पूछा जाए तो, तो वहां नीतीश कुमार के विधायकों से पूछ लीजिए, नेताओं से पूछ लीजिए, या यही बात आप बिहार के बीजेपी के नेताओं से पूछिए, दोनों दो खेमे में बटे हुए नजर आते हैं। तो बिहार में भी सब कुछ ठीक नहीं है, आप पंजाब में सब कुछ ठीक नहीं है, और आपका ना ही महाराष्ट्र में सब कुछ ठीक है। महाराष्ट्र में आप देखिए कि शिवसेना में आपने तोड़फोड़ करवाई, आपने एनसीपी में तोड़फोड़ करवाई, उसके बाद भी सीटों का बंटवारा आपका कहां है? तो कई सारे सवाल पूछे जा रहे हैं। और आपने कहीं ना कहीं गठबंधन करने की कोशिश कर्नाटक में की थी जेडीएस के साथ में, लेकिन जेडीएस में भी दो फाड़ करवा दिए। आप तो हर पार्टी में जहां जाते हैं वहां दो फाड़ करवाते हैं अमलेंदु जी, यहां दो फाड़ वाले और यहां, आ, इन, इंडिया गठबंधन में भी दो फाड़ करवाने की कोशिश थी। आप तो अपने गठबंधन में एक आ नहीं रख पाए, एकजुटता नहीं रख पाए, तो आप दूसरों में क्या उम्मीद करेंगे? और वही तो यहां दिखाई दे रहा है। जो चर्चा हम कर रहे हैं यहां पे, जो बात यहां रख रहे हैं कि इंडिया गठबंधन को तोड़ने की कैसी साजिश रची जा रही है, लेकिन उस साजिश के शिकार तो आप खुद हो रहे हैं, क्योंकि आपने बुरा तो दे, जो देखन मैं गया, बुरा न मिलिया कोई, और वही बात हो गई कि हम दूसरों के लिए बुरा करने गए थे, लेकिन हमारे लिए ही बुरा होता गया।
बुरा देख मिल कि कोई
वही तो हो रहा है अमलेंदु जी यहां पे।
निश्चित तौर पर राजीव जी वही हो रहा है कि जो गड्ढे भारतीय जनता पार्टी दूसरों के लिए खोदना चाह रही थी, खोद रही थी, उस गड्ढे में उसके लोग गिरते जा रहे हैं, वो खुद गिरती जा रही है। सिर्फ देखिए ए आई ए आई ए डी एम की जो उनका हुआ करता था सहयोगी, वहाँ भी सिर्फ उटौल जा रही है, पन्नीर सेल्वम और ओ, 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 क्या ओ पी एस उनके, उनके बीच में। इसी तरीके से आपने एल जे पी के दो फाड़ करा दिए बिहार में, आपने जनता यू के दो फाड़ करा दिए, वो कौन सी रालोसपा बन गई, क्या बन गई, उपेंद्र कुशवाहा की वो अलग से बन गई, आपने जीतन राम मांझी को अलग करवा दिया।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें भारतीय जनता पार्टी अपने लोगों के साथ भी खेल करती है, उनके, उनके, उनको भी तोड़ती है। यानी कि जो डिवाइडर इन चीफ जो लिखा गया था एक विदेशी पत्रिका के द्वारा, उसको मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी के प्रमुख जो हैं वो हर रोज साबित करना चाहते हैं कि तुमने कहा कैसे था डिवाइडर इन चीफ, मैं इसको साबित करके रहूँगा, डिवाइडर इन चीफ हूँ, मैं सब जगह डिवाइड करके रहूँगा, चाहे वो पक्ष हो चाहे विपक्ष हो, सब जगह करके रहूँगा। तो सिर्फ देखिए, अब महाराष्ट्र में तो बड़ी गजब स्थिति है राजीव जी, गजब स्थिति ये कि आपने वहाँ शिवसेना तोड़ दी, नेता आपने शिवसेना के लिए आया मगर वोटर आपके साथ नहीं आया। अब जो नेता आ गए वो कह रहे हैं कि हम तो लड़ेंगे चुनाव, उनको अब लड़ाना पड़ेगा आपको चुनाव, क्यों तो आपको आपके ऊपर एहसान करके आए हैं। तो अब उनको अगर आप टिकट देते हैं तो उनकी जीतने की जिम्मेदारी भी आपको लेनी पड़ेगी।
अब वो शिवसेना एकनाथ शिंदे तो जिताने की स्थिति में है नहीं। इसी तरीके से अजीत पवार को आप ले आए, अजीत पवार तो आ गए साथ में, उनके नेता भी आ गए साथ में, लेकिन वोटर जो है वो शरद पवार के साथ में रह गया। तो अब अजीत पवार के साथ जो लोग आए हैं तो उनको जिताने की जिम्मेदारी भी भारतीय जनता पार्टी की होगी, भाई उनको जिताया जाए। तो अब भारतीय जनता पार्टी का जिताने की स्थिति में ही होती तो अकेले ही नहीं लड़ लेती महाराष्ट्र में, इनको टुकड़े कराने की क्या जरूरत थी। तो यानी आप वहां डिवाइड करके भी आप वहां नुकसान में हैं और इंडिया गठबंधन वहां एकजुट हो गया एक तरीके से देखा जाए, उसकी भी घोषणा होने वाली है। तो ये जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी की पॉलिसीज चल रही हैं, उन पॉलिसीज में भारतीय जनता पार्टी ही फंसती जा रही है। तो इसीलिए जो अब इस तरीके की घटनाएं एक, एकदम से बढ़ेंगी। जो रोहित रोहित पवार हैं, उनके एनसीपी के विधायक हैं, उनका भी ये बयान था कि अगर मैं आज जो हूँ वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाऊँ तो ईडी मुझको छोड़ देगी, मुझसे पूछता ईडी करना बंद कर देगी। तो इस तरह की घटनाएं राजीव जी अब बढ़ेंगी, ईडी और सीबीआई की सक्रियता बहुत ज़्यादा बढ़ेगी।
बिल्कुल,
सिर्फ अरविंद केजरीवाल के ऊपर ही नहीं है, और लोगों के ऊपर भी बढ़ेगी।
लेकिन इनकी बात जो सौरभ भारद्वाज की बात बहुत महत्वपूर्ण है, एक बार फिर से सुनाना चाहता हूं।
हम जी अब
सौरभ भारद्वाज ने जो बात कही है ये सिर्फ आम आदमी पार्टी के लेवल की बात नहीं है दोस्तों, ये इंडिया गठबंधन के तमाम ऐसे दूसरे दलों के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सुनना समझना आपके हमारे लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां से परिस्थितियां कुछ और बनती हुई दिखाई देती हैं। इसलिए यहां पर यह बात आप मान के चलिए कि कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन को तोड़ने की साजिश अभी भी रची जा रही है, लेकिन उसका पर्दाफाश भी हो रहा है। इंडिया गठबंधन को चाहिए कि वो अपनी मजबूती जो है वो साफ-साफ दिखाते रहे, लेकिन बहुत भी मजबूती दिखाए ना दिखाए, ये तय मानिए कि इंडिया गठबंधन अब बहुत मजबूती के साथ आगे बढ़ रहा है। खबर तो यह भी है कि अखिलेश यादव और लालू प्रसाद यादव ने ममता बनर्जी से बात की, राहुल गांधी ने ममता बनर्जी से बात की, और इन लोगों ने जिस ढंग से ममता बनर्जी के ऊपर भी दबाव डाला कि आप अगर नहीं हमारे साथ आएंगी तो फिर आप तय मानिए कि आपके साथ क्या होने जा रहा है। तो ये सब कुछ अंदर खाने जो चल रहा है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पहलू है, जिसको हम लेकर इस breaking news में आपके सामने आए हैं और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं इस कार्यक्रम के जरिए कि कैसे इंडिया गठबंधन को तोड़ने की साजिश रची जा रही है सत्ता पक्ष की तरफ से और कैसे उसका पर्दाफाश हो रहा है। एक बार सुनिए सौरभ भारद्वाज क्या कुछ कह रहे हैं।
हमारी सूचना है कि आने वाले दो से तीन दिन के अंदर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी गिरफ्तार कर लिए जाएंगे। अब सवाल यह उठता है कि ऐसा क्या हुआ है जो इतनी जल्दबाजी केंद्र सरकार के अंदर दिखाई जा रही है कि अब ईडी छोड़ो, ईडी का मामला तो कोर्ट में फंस गया है, अब सीबीआई को कहो कि सीबीआई तुरंत इनको गिरफ्तार करे। हमें लोग काफी दिनों से ये बात कह रहे थे, हम लोग मानते नहीं थे। यहां तक पत्रकार साथी भी ये बात कहते हैं कि आप जैसे ही कांग्रेस के साथ मल्टी स्टेट अलायंस करेंगे, अरविंद केजरीवाल जी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
और भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए लोग भी हमें ये बात कह रहे हैं कि अगर अलायंस हुआ तो अरविंद केजरीवाल जेल में गए। और अरविंद केजरीवाल जी को अगर आप लोग बाहर देखना चाहते हैं तो एक ही तरीका है, अरविंद केजरीवाल कांग्रेस के साथ इंडिया गठबंधन का हिस्सा ना बने। यानी बात साफ है, भारतीय जनता पार्टी के अंदर घबराहट बहुत ज्यादा है। उनको लगता है अगर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस साथ आएंगे।
तो सुन रहे थे आप, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस अगर साथ आएंगे तो ये बीजेपी के लिए यहां बहुत बड़ा जो है बड़ी मुश्किल यहां खड़ी हो जाएगी। और इसलिए ये यहां साफ साफ कहते हुए आप सुन रहे हैं, कह रहे हैं सौरभ भारद्वाज, न सिर्फ सौरभ भारद्वाज बल्कि दूसरे नेता इनके और उन लोगों ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और जरा पाठक जी को सुन लेते हैं क्या कुछ कह रहे हैं, और बहुत ही महत्वपूर्ण बात यहां बताते हुए कि सीधा सीधा धमकाया जा रहा है, सुनिए जरा।
मैं इनको एक ही चीज कहना चाहता हूं कि आप अरविंद केजरीवाल जी को गिरफ्तार तो करने की कोशिश कर रहे हैं और संभव है कि आप गलत तरीके से कर भी लेंगे, लेकिन मुझे लगता है इन्होंने अपने पॉलिटिकल कैलकुलेशन ठीक से किए नहीं है। जिस दिन अगर ये केजरीवाल जी को गिरफ्तार करेंगे पूरे देश में सुनामी आ जाएगी, सारे वेल मीनिंग अच्छे लोग रोड में आ जाएंगे और इनके सारे पॉलिटिकल कैलकुलेशन जो इनको लग रहा है कि केजरीवाल जी अंदर जाएंगे तो पार्टी टूट जाएगी, ये उल्टा पड़ने वाला है। जो भी इनके पॉलिटिकल पंडित है, मैं ये कहूंगा कि अपना कैलकुलेशन ठीक से करो। पहले दूसरी पार्टियों से तुम्हारा पाला पड़ता रहा होगा, अब तुम्हारा पाला अरविंद केजरीवाल से पड़ा है। तो ये चाहे जो मर्जी धमकी दे दे, ये कह रहे हैं कि अलायंस छोड़ दो या अरेस्ट कर लेंगे, आप कर लो अरेस्ट, करो आप अरेस्ट, क्या दिक्कत है? हम ऐसे अरेस्ट से, ऐसी धमकी से डरने वाले नहीं है। अगर डरते तो हमारे इतने सारे नेता जो आज जेल में हैं, अब तक हम सरेंडर कर दिए होते। हमने हमारी सारे मिनिस्टर, सारे बड़े-बड़े लीडर जेल में हैं, इन्होंने पार्टी को खत्म करने की कोई भी कसर नहीं छोड़ी है। जब हम यहां तक आज तक नहीं डरे, आगे भी डरने वाले नहीं है। हम देश के लिए अलायंस में जा रहे हैं, अलायंस हम अपने पर्सनल गेन के लिए, अपने प्रॉफिट के लिए नहीं जा रहे, देश के लिए जा रहे हैं। देश के लिए खड़े थे, खड़े रहेंगे, लड़ते रहेंगे और संघर्ष करते रहेंगे।
तो आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद हैं संदीप पाठक, और ये जो बात कह रहे थे बहुत ही महत्वपूर्ण बात। देखिए यहां पर ये दिखाना, ये समझाना जरूरी है दोस्तों, इस breaking news के जरिए हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं कि आम आदमी पार्टी जो है वो कैसे इंटैक्ट है कांग्रेस के साथ में, और कांग्रेस के लिए क्योंकि अब ये गठबंधन बन चुका है और इस गठबंधन को कैसे आगे बढ़ाना है ये यहां बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, इंडिया गठबंधन मजबूत रहे और इंडिया गठबंधन के जो तमाम दल हैं वो कैसे मजबूती के साथ खड़े हैं उसका ये नमूना है प्रेस कॉन्फ्रेंस। और इस नमूने में ये साफ आपके सामने आ रहा है कि कहीं ना कहीं चाहे कांग्रेस हो, क्योंकि आखिर आप कांग्रेस के साथ इतनी मजबूती से कैसे जुड़े हुए हैं और कांग्रेस के लिए अपनी बात यहां कैसे रख रहे हैं, ये बहुत जरूरी है। क्योंकि आम आदमी पार्टी पूरे देश में चुनाव नहीं लड़ रही है। आम आदमी पार्टी जिन जिन राज्यों में लड़ रही है वहां इसका कांग्रेस के साथ गठबंधन हो रहा है। और यही बात यहां बताते हुए संदीप पाठक जो आम आदमी पार्टी की तरफ से राज्यसभा के सांसद हैं, ये बता रहे हैं कि कहा जा रहा है ऐसा, लेकिन हम ऐसा नहीं करने जाएंगे, हम ऐसा नहीं करेंगे। ये जो बात यहां कह रहे हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है। यानी अमलेंदु जी, कहीं ना कहीं एक इंटैक्ट, एक मजबूत जो जोड़ है वो यहां दिखाई दे रहा है। उस जोड़ में, उस गठबंधन में आ, आम आदमी पार्टी को उससे बाहर निकालने की कोशिश हो रही है। एक तरफ नीतीश कुमार को आपने बाहर निकाल दिया, लेकिन नीतीश कुमार अभी भी कब पलटी मार ले पता नहीं, ये आप तय मानिए। जयंत चौधरी को लेकर भी बहुत सारी खबरें आ रही हैं। इसके बाद अभी आप थोड़ी देर बाद जब आप खरी खरी देखेंगे, जिसमें अमलेंदु जी भी बैठते हैं और हमारे सहयोगी आंचल बैठती हैं, उस कार्यक्रम को आप देखेंगे तो उसमें वो तमाम पहलुओं को हम सामने लाएंगे। लेकिन यहां इंडिया गठबंधन के साथ जो कुछ किया जा रहा है, उसका जो साजिश रची जा रही है, उसका पर्दाफाश होना जरूरी है, क्योंकि दूसरा जो मीडिया का जो जरिया है, जो मित्र मीडिया मंडली है, वो आपको ये खबरें नहीं दिखाएगा जो हम यहां आपको दिखाने या बताने की कोशिश कर रहे हैं। यहां पर आपको हम वो उस साजिश का पर्दाफाश कर रहे हैं जो साजिश रची जा रही है। ऐसी ही साजिश अगर आप देखिए अमलेंदु जी, तो वो रची जा रही है वहां वेस्ट बंगाल में। शाहजहां शेख जिसको खोजा जा रहा है, और संदेश खाली जगह जहां को ले, जहां लेकर आ गया आप दोस्तों, आप टेलीविजन चैनल्स उठाइए, आपको वेस्ट बंगाल संदेश खाली वही रटा हुआ नजर आएगा। क्या संदेश खाली में जो कुछ हुआ है महिलाओं के साथ, वो अभी पिछले दो तीन महीने से हो रहा है? क्या जिस दिन शाहजहां शेख के घर पर ईडी की छापेमारी होती है और ईडी के खिलाफ ही वहां उस मोहल्ले के लोग जो हैं वो खड़े हो जाते हैं, वो ईडी को वहां से बिल्कुल पैदल कर देते हैं, वापस बैरंग लौटा देते हैं, उसके बाद ही ये सब कुछ हो रहा है? उसके बाद ही ये रचना क्यों रची गई? जिनके साथ हुआ, जो भुक्तभोगी हैं हम उनके साथ हैं, उनके प्रति हमारी पूरी संवेदनाएं हैं, लेकिन ये सवाल उठता है कि ये सारी चीजें आज ही क्यों रची जा रही हैं? इसलिए क्योंकि ममता बनर्जी जो हैं वो इंडिया गठबंधन का हिस्सा न बने। अमलेंदु जी, यही तो हो सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल निश्चित तौर पर राजीव जी यही मसला है और इसीलिए इस तरीके की सब चीज़ें और मित्र मीडिया को इस काम पे लगाया गया है कि कहाँ कहाँ की किस किस तरीके की खबरों को दिखाना है। मतलब जो प्रधानमंत्री जो है पिछले आठ महीने से ज़्यादा हो गए मणिपुर का माँ नहीं बोल पाए हैं, आज तक मणिपुर नहीं जा पाए हैं, वो अब संदेश खाली जा रहे हैं। मतलब ये बताने की कोशिश की जा रही है कि संदेश खाली जो है वो मणिपुर से ज़्यादा बड़ा घटना जो अब हो गई है। जाहिर सी बात है कि कहीं भी इस तरह की घटना हो उसकी निंदा होनी चाहिए और उस पर सख्त कार्रवाई भी होनी चाहिए, लेकिन सवाल ये कि क्या उस पर राजनीति भी इसी इसी तरीके से होनी चाहिए कि आप एक मसले को लेकर के आप जो है वो खामोश रहेंगे, आपके मुंह से कोई शब्द नहीं निकलेगा, और दूसरे मसले को लेकर के आप इस तरीके से हल्ला हल्ला गुल्ला मचाएँगे। दूसरा राजीव जो संदीप जो संदीप पाठक कह रहे हैं, मुझे लगता है कि जो लोग सवाल बार पूछते हैं ना कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा का क्या असर हुआ, राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा का क्या असर हुआ, वो आप तेलंगाना और कर्नाटक की जीत को अगर हटा भी दें राजीव जी, तो जीत उनके राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा का असर यह हुआ कि जो नारा दिया था डरो मत, वो डरो मत अब काम करने लगा है। अब लोग खुल के कह रहे हैं कि डरो मत, नहीं डरेंगे मोदी जी, आपसे हम नहीं डरेंगे। ये जो हिम्मत लोगों के अंदर आई है वो राहुल गांधी की उस भारत जोड़ो यात्रा के बाद आई है और राहुल गांधी के उस नारे के बाद आई है कि डरो मत। ये चीज जो है वो राजनीति में अब आपको दिखाई होती दिखाई देगी।
बिल्कुल
और जिस डर के बिना पे और जिस डर के आधार पे भारतीय जनता पार्टी 2024 में चुनाव जीतने की कोशिशें करना चाहती है, उस डर को धता बताने की, उस डर के सामने तन के खड़े होने की शुरुआत हो चुकी है। वो चाहे झारखंड से हेमंत सोरेन हो और चाहे अब यहाँ जिस तरीके से संदीप पाठक बोल रहे हैं राजीव जी, ये डरो मत का ही प्रतिध्वनि एक तरह से सुनाई पड़ रही है।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। और दूसरी बात यहाँ ये चाहे संदीप पाठक हो चाहे वो सौरभ भारद्वाज हो, लेकिन आतिशी ने भी अपनी बात यहाँ रखी है, उसको भी जरा आपके सामने पेश करना चाहता हूं। आतिशी क्या कुछ कह रही हैं, जो मिनिस्टर हैं अभी आप जानते हैं, और खासकर जब इनके दो दो मिनिस्टर, दो नहीं बल्कि तीन तीन मिनिस्टर जेल में हैं, और वैसे में इनके ऊपर भी बहुत सारा भार है, अलग अलग मिनिस्ट्री का भार है, लेकिन आज की तारीख में आम आदमी पार्टी कांग्रेस के पक्ष में इतना खुलकर क्यों कह रही है, यह भी सुनना समझना जरूरी है। पहले सुन लेते हैं आतिशी क्या कुछ कह रही हैं।
हम सब देख रहे हैं कि पिछले दो ढाई महीने से एक एक करके एक एक करके अब सात बार अरविंद केजरीवाल जी को ईडी का नोटिस आ चुका है। लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार को समझ में आ गया है कि वो ईडी के माध्यम से अरविंद केजरीवाल जी को गिरफ्तार नहीं कर पा रहे हैं। तो अब भारतीय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार सीबीआई को सामने लेके आ रही है और अब सीबीआई के माध्यम से अरविंद केजरीवाल जी को अरेस्ट करने की कोशिश करने वाली है। हमारे पास विश्वसनीय सूत्रों से ये खबर है कि सेक्शन 41 ए सीआरपीसी में सीबीआई का नोटिस या तो आज या तो मंडे को अरविंद केजरीवाल जी को आएगा और उस नोटिस के बाद अरविंद केजरीवाल जी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा सीबीआई के द्वारा। और एक बार सीबीआई ने गिरफ्तार कर लिया तो जैसे मनीष सिसोदिया जी को, विजय नायर जी को सीबीआई की गिरफ्तारी के बाद कुछ ही दिनों में ईडी द्वारा भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। हमें बार-बार एक ही संदेश आ रहा है कि कांग्रेस के साथ अलायंस मत करो, सीट शेयरिंग मत करो, INDIA Alliance से दूर हट जाओ, वरना अरविंद केजरीवाल जी को सीबीआई द्वारा आने वाले कुछ ही दिनों में गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
लेकिन मैं भारतीय जनता पार्टी से सिर्फ एक ही चीज कहना चाहती हूं, आप हमें जितने नोटिस भेज लीजिए, आप हमें जितने समन भेज लीजिए, आप आम आदमी पार्टी के हर नेता को गिरफ्तार कर लीजिए, आप हमें फांसी से टांग दीजिए, लेकिन हम आपकी धमकियों से डरने वाले नहीं हैं। हम अपने सर पे कफन बांध कर निकले हुए हैं। हम इस देश के लोकतंत्र के लिए, इस देश के संविधान के लिए लड़ते आए हैं, लड़ते रहेंगे।
तो सुना आपने, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यहां, बहुत ही महत्वपूर्ण बात यहां रखती हुई आतिशी, और साफ साफ सीधा सीधा नाम ले रही हैं। दो बातें यहां कह रही हैं कि भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि आप कांग्रेस के साथ गठबंधन मत कीजिए, वरना अरविंद केजरीवाल को हम गिरफ्तार करवा देंगे, गिरफ्तार कर लेंगे। ये नाम लेते हुए कोई दल सीधा आरोप कि कोई कह रहा है, कोई फोन आ रहा है, कुछ और हो रहा है, ये नहीं अमलेंदु जी, यहां सीधा सीधा एक आरोप है और इस आरोप में अगर दम होगा तब तो ये सीधे मीडिया के सामने आके कैमरे पे ये बात कह रही हैं। और ऐसी ही बात अभी आपने सुन लिया सौरभ भारद्वाज की भी बात और संदीप पाठक की भी बात, ये तीनों अपनी बात यहां रखते हुए एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रेस कॉन्फ्रेंस आज की है, जिसको लेकर हम आपके सामने और उसके जरिए ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे इंडिया गठबंधन को तोड़ने की साजिश हो रही है। और यहां पे जो दबाव में आ गया, अब याद कीजिए एक भाषण राहुल गांधी ने जब पूर्णिया में, बिहार के पूर्णिया में एक बहुत बड़ी रैली थी, तो उसमें उन्होंने एक भाषण दी थी, भाषण दिया था। उस भाषण में उन्होंने क्या कहा? भाषण में कहा था कि नीतीश कुमार प्रेशर में आ गए, दबाव में आ गए। यहां केजरीवाल को भी दबाव में लाने की कोशिश हो रही है। नीतीश कुमार के ऊपर भी शायद ऐसा ही प्रेशर आया होगा, क्योंकि उसके बाद से अभी तक नीतीश कुमार जो हैं वो परेशान दिखाई दे रहे हैं। ऐसा ही प्रेशर उधर ममता बनर्जी के ऊपर भी डाला गया है और ममता बनर्जी को संदेश खाली के नाम पर बदनाम करने की साजिश रची जा रही है। ऐसे ही प्रेशर कहीं ना कहीं मायावती के ना के ऊपर भी है। मायावती जी बार बार अंदर खाने से जो खबर आ रही है दोस्तों, वो चाहती है कि वो इंडिया गठबंधन में आए और उत्तर प्रदेश में अगर मायावती भी समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के साथ में आ गई तो आप समझ लीजिए ये जो 80 सीटों में से बासठ सीटें आज की तारीख में बीजेपी के पास है, क्या होगा इसका, इसकी कल्पना आप नहीं कर सकते। तो इसलिए तो मायावती के ऊपर अलग प्रेशर है, अखिलेश यादव के ऊपर अलग प्रेशर है। उत्तर प्रदेश में आज एक ईडी की छापेमारी अखिलेश यादव के ही समर्थक नेता हैं, उन्हीं की पार्टी के विनय तिवारी, हरिशंकर प्रसाद, हरिशंकर तिवारी आप जानते हैं, वहां गोरखपुर, गोरखपुर तिवारी हाता, उनके यहां छापेमारी हो रही है, ईडी की छापेमारी सुबह से हो रही है।
समर्थक हैं हरिशंकर तिवारी, उनके बेटे हैं, गो गोरखपुर गोरखपुर। हम्म
तो ईडी सीबीआई का खेल अभी चलेगा, ये तय मानिए। ईबी, ईडी, सीबीआई, IT. कल आपने देख लिया कांग्रेस के खाते से पैंसठ करोड़ रुपए निकाल लिए गए IT की तरफ से।
कौन से एक्ट में आपने निकाले? कैसे आपने वो पैसा उनके अकाउंट से निकाल लिया और उनके अकाउंट को सीज रखा हुआ है ताकि कांग्रेस जो है वो खर्च न कर पाए और चुनाव में उसकी दुर्गति हो जाए कांग्रेस की। तो ये बहुत कुछ यहाँ साजिशें रची जा रही हैं ताकि इंडिया गठबंधन, इसके पीछे क्या है? इसके पीछे इंडिया गठबंधन है जो कहीं ना कहीं इस साजिश का शिकार हो रहा है। लेकिन इंडिया गठबंधन के नेता अगर इस ढंग से आकर के मीडिया के सामने बात रखते हैं तो उन बातों को आप तक पहुंचाना हमारा फर्ज बनता है, चाहे वो कोई भी नेता हो, चाहे वो आम आदमी पार्टी का नेता हो, क्योंकि इंडिया गठबंधन है, विपक्ष है, मजबूती के साथ आगे लड़ रहा है। और दक्षिण भारत में क्या हालत बना रखी है वो तो आप देख ही रहे हैं अमलेंदु जी। दक्षिण भारत में चाहे वो कर्नाटक हो, तमिलनाडु हो, तमिलनाडु में ए I D M के के साथ में आपकी, आपका गठबंधन टूट चुका है, यानी बीजेपी का गठबंधन जो एनडीए था वहां टूट चुका है। और एक बहुत महत्वपूर्ण बात आप यहां रख रहे थे, महत्वपूर्ण बात यह कि बीजेपी जिसके साथ भी गठबंधन करती रही उसमें ही तोड़फोड़ किया, चाहे ए आई ए डी एम के दक्षिण से देख लीजिए, आप कुछ नाम और गिना रहे थे, आप देख लीजिए जेडीयू को देख लीजिए, आप
जी। जेडीयू को देख लीजिए, एलजेपी को देख लीजिए, आप
एलजेपी देख लीजिए, कहां पासवान जी, रामविलास पासवान जिनको मौसम विज्ञानी कहा जाता था, जिधर देखते थे कि जिसकी सरकार आ रही है उसके साथ हो ले हो लेते थे, लेकिन आप देखिए क्या हो रहा है वहां पे, वहां चाचा और भतीजा दोनों अलग अलग हो गए, दो पार्टियां हो गई। आप देख लीजिए यहां शिवसेना में क्या हुआ, आप शिवसेना के साथ थे, शिवसेना में दो फाड़ आपने करवा दिया। आप अकाली दल में देखिए क्या हो रहा है, अकाली दल कहां है आज की तारीख में पंजाब में। तो ऐसे बहुत सारी पार्टियां हैं जहां दो फाड़ करवाने की साजिशें रची और उसके का, उसके कारण आप सत्ता पर काबिज होते गए, लेकिन आज इन साजिशों का पर्दाफाश हो रहा है और दल जो हैं, खासकर जो ऐसे नेता हैं जो खुल के आ रहे हैं, इन लोगों को सल्यूट करना होगा। ये जो आम आदमी पार्टी के ये तीनों नेता बैठकर जो अपनी बात रख रहे हैं, इनको सल्यूट इसलिए करना होगा कि कम से कम ये आज की तारीख में इंडिया गठबंधन को बचाने की कोशिश तो कर रहे हैं, इंडिया गठबंधन के नाम पे अपनी बात तो यहां रख रहे हैं कि कैसे कांग्रेस के साथ आप समझौता मत करो, सीट शेयरिंग मत करो, आप उनके साथ इंडिया गठबंधन के साथ में चुनाव मत लड़ो, वरना आपके मुख्यमंत्री को हम गिरफ्तार कर लेंगे। लेकिन एक बात और है यहां जो आप महत्वपूर्ण, वो भी आपकी बात को ही आगे बढ़ा रहा हूं कि डरो मत का नारा जो राहुल गांधी ने दिया है, वो डरो मत का नारा बुलंद करते हुए यहाँ संदीप पाठक भी दिखाई दे रहे हैं, यहाँ सौरभ भारद्वाज भी दिखाई दे रहे हैं, यहाँ आतिशी भी दिखाई दे रही हैं अमलेंदु उपाध्याय जी।
जी।
ये तमाम नेता जो हैं वो उसी कारण तो यहाँ बोल रहे हैं, कहीं ना कहीं डरो मत सहो मत का जो नारा है उस नारा को यहाँ बुलंद करते हुए तमाम भी दिखाई दे रहे हैं, तमाम दलों के नेता दिखाई दे रहे हैं। और इसीलिए आज की तारीख में ये गठबंधन जो है वो मजबूती के साथ आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अभी दो दिनों के अंदर, दो से तीन दिनों के अंदर दोस्तों आप देखेंगे कि सीटों के बंटवारे की सूचना आपको आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच एक, इन दोनों की एक संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बता देंगे कि कहां किस राज्य में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी किन किन सीटों पर, कितने कितनी सीटों पर ये चुनाव लड़ने जा रहे हैं। और ऐसे ही ममता बनर्जी और राहुल गांधी के साथ अखिलेश यादव और लालू प्रसाद यादव के साथ ये सब आपस में बात कर चुके हैं। इन चारों ने बात की है आपस में और बात के बाद अब वेस्ट बंगाल में भी सीटों के समझौते की बात हो चुकी है। फाइनल राउंड की बात चल रही है, वो सामने आ जाएगा। महाराष्ट्र में सीटों के एमवीए जो अभी है, महाविकास अघाड़ी, जो अब इंडिया गठबंधन का हिस्सा है, वहां भी बात हो चुकी है और वहां अब आ, कल एक खुशी की लहर आई शरद पवार के यहां से। खुशी की लहर यह थी कि उनको जो सिंबल मिला, नया सिंबल मिला है, वो तुरई है, तुरैया है, और वो जो होता है बिगुल, जिसको बिगुल कहते हैं, बिगुल फूंकना।
तो रही तो रही बिल्कुल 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 फूका मतलब शरद शरद पवार ही बिल्कुल फूकेंगे।
और शरद पवार बिगुल फूंकने जा रहे हैं, उनका जो सिंबल है वो बिगुल है।
जी,
और वो बिगुल फूंकना जो कहते हैं ना, किसी चीज का आगाज करना, युद्ध से पहले आगाज करना।
आगाज करना युद्ध से पहले।
तो शरद पवार की पार्टी की तरफ से जो कल ट्वीट आया है, उनकी तरफ से जो विज्ञप्ति आई है, उसमें बहुत ही शानदार ढंग से कहा गया है कि ये सत्ता पक्ष जो बीजेपी है उसके अंत की शुरुआत का बिगुल है और इसीलिए अब मुझे ये बिगुल दिया गया है। छोटी मोटी बात नहीं हो सकती ये।
बिल्कुल बिल्कुल राजू, ये छोटी मोटी बात नहीं है। और देखिए किस तरीके से मतलब ये जो कहा जाता है कि आप दूसरों के लिए गड्ढा खोदते हैं, उस गड्ढे में खुद गिरते हैं, वो भारतीय जनता पार्टी के साथ हो रहा है। आपने शरद पवार की पार्टी तोड़ी इसलिए थी कि उनको नुकसान पहुंचाया जाए, और देखिए जो आपने चुनाव चिन्ह दिया वो भी ये इसलिए दिया हुआ है कि अरे कैसा चुनाव चिन्ह उठा के ऐसे दिए देते हैं, लेकिन उसके किस तरीके से अर्थ बदलते हैं समय आने पर ये देखा जाए तो ये जो प्रधानमंत्री कहते हैं ना आपदा में अवसर, तो आपदा में अवसर जो प्रधानमंत्री आपदा पैदा करते हैं और उसमें से अवसर खुद दूसरों को दे देते हैं, यानी आपदा भी आप ही पैदा करते हो, दूसरों के लिए अवसर भी आप दे रहे हैं। तो ये आपदा में अवसर प्रधानमंत्री का जो है मुझे लगता है वो बूमरैंग कर रहा है प्रधानमंत्री के लिए ही। जो आपदाएं आप जितनी उत्पन्न कर रहे हैं उसमें से आप अवसर निकाल रहे हैं। आपने आपदाएं पैदा की आम आदमी पार्टी के लिए, इंडिया गठबंधन एकजुट हो गया।
जी।
तो ये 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 कुल मिलाकर के जो है वो आपदा में अवसर जो है वो सब हो रहे हैं एक तरीके से, ये राजीव जी है। तो मुझे लगता है कि अब चूंकि चुनाव नज़दीक है, बहुत जल्दी हमको बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो जैसा हमने शुरुआत में कहा कि अब ईडी सीबीआई की सक्रियता और उनकी जिम्मेदारी, उनका काम जो है, उन पर बोझ काम का बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन उसके बाद भी क्या वास्तव में मोदी जी तीसरी बार लौट के आ पाएंगे, ये यक्ष प्रश्न अभी खड़ा है राजीव जी।
बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। बहुत महत्वपूर्ण बात आप यहाँ कह रहे हैं कि अब ये यक्ष प्रश्न है, लेकिन सा, साथ साथ एक महत्वपूर्ण सूचना दोस्तों ये है कि इंडिया गठबंधन को तोड़ने की साजिश रची जा रही है, लेकिन इस साजिशों का पर्दाफाश भी इंडिया गठबंधन के नेता ही कर रहे हैं। और दूसरी तरफ क्योंकि ये सूचनाएं तो हमेशा रही हैं, आप सब आप सब इतने बुद्धिमान दर्शक साथी हमारे, आप सब देखते हैं इस कार्यक्रम को और इतने बुद्धिमान हैं, आप सब अच्छी तरह से जानते हैं कि यहाँ क्या कुछ हो रहा है, कैसे इंडिया गठबंधन को तोड़ने की साजिश में मित्र मीडिया जो है वो साथ दे रहा है और लगातार इस इस खबर को फ्लोट करता रहा है। अलग अलग चैनल्स के जरिए इसकी फ्लोटिंग होती रही कि।
इंडिया गठबंधन जो है वो टूट रहा है, इंडिया गठबंधन कमजोर हो गया, इंडिया गठबंधन से अब अखिलेश यादव बाहर हो गए। ये सूचना भी आपको होगा ही अमलेंदु उपाध्याय जी कि अखिलेश यादव आगरा की रैली में शामिल हो रहे हैं।
जी, पच्चीस पच्चीस तारीख को।
25 तारीख को आगरा की रैली जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा आगे बढ़ाते हुए राहुल गांधी पहुंचेंगे आगरा, और उस रैली में अखिलेश यादव न सिर्फ सहमति बल्कि उन्होंने ये बता दिया है कि हाँ मैं उसमें शामिल हो रहा हूं। उसमें प्रियंका गांधी भी शामिल हो रही हैं, उसमें इंडिया गठबंधन के। लेकिन एक सूचना और भी है जिसके बारे में अभी आप लोग जब चर्चा करेंगे खरी खरी में, वो महत्वपूर्ण सूचना है, वो जयंत चौधरी से रिलेटेड है। जयंत चौधरी भी पाला बदलने वाले हैं, ऐसा दिखाई दे रहा है, सुनाई पड़ रहा है। और क्यों ऐसा कह रहे हैं हम, उसकी बात जब आंचल आएंगी तो वो आपको बताएंगी। तो बहुत कुछ है, बिखरता हुआ कुनबा एनडीए का और बनते हुए मजबूती के साथ आगे बढ़ते हुए कुनबे इंडिया गठबंधन को कहीं ना कहीं तोड़ने की कोशिश है। और सबसे बड़ी बात यहां यह है कि जब इंडिया गठबंधन आप जब कमजोर होते जा रहे हैं, यानी एनडीए जो कमजोर पक्ष है वो एक मजबूत पक्ष को तोड़ नहीं सकता। और आज की तारीख में आप माने ना माने, सत्ता पक्ष मोदी जी के पास है, उनके पास शासन है, प्रशासन है, सब कुछ है, उनके पास ईडी है, सीबीआई है, IT है, इन सब की धमकी चमकी के साथ आप शासन कर लें, लेकिन आप जनता का के, की अदालत में कितने कमजोर हैं उसकी निशानी धीरे धीरे सामने आ रही है। जनता की अदालत में आप कमजोर हैं और जन जब जन अदालत में आप पहुंचेंगे तो वो कमजोरी खुलकर दिखेगी। अब चाहे आप अब उसका भी धौंस नहीं दिखा सकते जो जिसको कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, क्योंकि आप इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन हो या बैलेट पेपर हो, हर जगह आप एक्सपोज हो रहे हैं। बैलेट पेपर पर तो आप, आप सुपर एक्सपोज हो गए। बैलेट पेपर पे आप 36 वोट नहीं बचा पाए, वहां 8 वोटों की चोरी आपने की, वो भी सामने आ गया। वो चोरी सामने आई इसलिए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने सीधा सीधा आपकी चोरी पकड़ ली, और इसके बाद आपका चेहरा कहां सिर जो ऊपर उठना चाहिए था वो झुक गया। आपका जो मित्र मीडिया है वो एक शब्द इस पे नहीं कह रहा है। तो ये बहुत कुछ है, इन चीजों को समझें। हम यहां राजनीति नहीं कर रहे हैं दोस्तों, लेकिन राजनीति की परतें जरूर खोल रहे हैं और वही बात आप तक पहुंचा रहे हैं कि कैसे एक्सपोज हो रही है बीजेपी, कैसे इंडिया गठबंधन को तोड़ने की साजिश रची जा रही है और कैसे उसी को आम आदमी पार्टी यहां एक्सपोज कर रही है, और ऐसे ही दूसरे दलों के नेता भी एक्सपोज कर रहे हैं। और आने वाले समय में ऐसी बहुत सारी बातें आप तक पहुंचाएंगे हम। इस कार्यक्रम को अब यहीं समाप्त करने की इजाजत चाहता हूं, क्योंकि अभी से थोड़ी देर बाद, ठीक 6-7 मिनट बाद आप देखिए, रोज आप पसंद भी करते हैं आंचल के साथ खरी खरी, और उसमें बहुत सारी ऐसी बातें जिसमें कैसे एनडीए का कुनबा जो है वो बिखर रहा है और कैसे एनडीए के कई दल, कई नेता।